दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आप अगली वीडियो बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ।
Namaskar दोस्तों, मेरे चैनल Railway OHE में एक बार आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जब हम किसी रेलवे स्टेशन पे जाते हैं या हम किसी रेलवे स्टेशन के यार्ड में हम काम करा रहे होते हैं तो हमें कुछ इस तरह का नज़ारा देखने को मिलता है। आज इसी को मैं आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा। उम्मीद है वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना ताकि बहुत सारे लोगों तक ये जानकारी पहुँच सके। चलिए वीडियो देखते हैं। दोस्तों, जब हम किसी स्टेशन पर जाते हैं या किसी स्टेशन के आसपास या स्टेशन में हम यार्ड में हम काम करा रहे होते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का नज़ारा होता है। तो आज इसी को मैं आपके सामने एक्सप्लेन कर रहा हूँ। चलिए सबसे पहले हम एक साइड से शुरू करते हैं। तो ये जो आपको ये सीधी खड़ी हमारी लेग दिख रही है एक, इसको बोलते हैं Upright। ये आपको, आपको normally O type, N type और आर टाइप की देखने को मिलेगी। अगर इसमें ओ टाइप होगा तो ओ यू, एन टाइप होगा तो एन यू और आर टाइप होगा तो are you. इसके लिए मैं आपको एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा कि इनको कैसे पता लगाएं कि ये आर टाइप है या एन टाइप है या ओ टाइप है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके ऊपर बढ़ते हैं। तो इसमें एक नंबर प्लेट लगी हुई है। ये रेट्रो रिफ्लेक्टेड नंबर प्लेट है। जब इसके ऊपर रोशनी पड़ती है तो ये थोड़ी ही चमकती है। ये नंबर प्लेट हमें बताती है कि ये खंबा इस किलोमीटर में इतने नंबर पे है। जैसे कि इस पे लिखा हुआ है 405/17, तो इसका मतलब हुआ ये 405 किलोमीटर में 17 नंबर वाला पोर्टल या मास्ट है। इसके ऊपर एक नी ब्रेसिंग लगी होती है। इसका शॉर्ट में नाम होता है एन के, ओ के, आर के। अगर ओ टाइप पे लगाएंगे तो ओ के, एन टाइप पे लगाएंगे तो एन के या आर टाइप पे लगाएंगे तो आर के। ये हमारे Upright के ऊपर डिपेंड करता है कि जो जिस टाइप का Upright यूज़ कर रहे हैं उसी टाइप की हम नी ब्रेसिंग लगाएंगे। दोस्तों, जब इसके ऊपर हम बढ़ते हैं तो हमें ये पूरा पोर्शन दिखाई देता है। इस पोर्शन को बोलते हैं बूम। इसको बनाने के लिए हमें कंपोनेंट्स की ज़रूरत होती है, एंड पीस और सेंटर पीस। इसमें हम दो साइड एंड पीस लगाएंगे और बीच में हम अगर ज़रूरत होगी तो सेंटर पीस लगाएंगे, वरना हम उनको ऐसे ही जोड़ देंगे बिना सेंटर पीस के। इनको एक साथ जोड़ने के लिए हमें अगर एन टाइप का कर रहे हैं, एन टाइप को जोड़ रहे हैं तो एन सी की ज़रूरत होगी, अगर ओ टाइप को जोड़ रहे हैं तो ओ सी की ज़रूरत होगी और आर टाइप को जोड़ रहे हैं तो आर सी की ज़रूरत होगी। यहाँ पे आर सी, एन सी और ओ सी से मतलब है उनके कवरिंग एंगल, जैसे एन टाइप कवरिंग एंगल। तो चलिए इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ।
हमारे बूम के देखने के बाद इसमें हम देखते हैं कि अगर हमें दो एन ई वन लगाने हैं तो हम एन ई वन लगाएंगे या ओ ई वन या ओ ई टू या कम्बिनेशन करके जिस भी हिसाब से हमारा आता है क्लियर स्पैन, उसके हिसाब से हम इसको असेंबल करेंगे। इसमें असेंबल करने के लिए अगर हमें सेंटर पीस की भी ज़रूरत होती है तो हमारी टोटल आठ एन सी या ओ सी या आर सी लगेंगी, आठ नंबर। अगर हमें उसकी ज़रूरत, सेंटर पीस की ज़रूरत नहीं होती है तो हमारी चार एन सी या ओ सी या आर सी लगेंगी। अब बूम को असेंबल करके इरेक्शन करने के बाद इसमें नी ब्रेसिंग लगा दी जाती हैं। एक साइड से upright में बूम को एक साइड से upright में लगा दिया जाता है और नीचे से नी ब्रेसिंग इसको सपोर्ट करती हैं। इसके बाद इस पे जब हम कैंटिलीवर लगाते हैं तो कुछ केस में ऐसा होता है जहाँ इम्प्लांटेशन ज़्यादा होती है तो वहाँ पे ड्रॉप आर्म का यूज़ करना पड़ता है। ये हमारी ड्रॉप आर्म है, ये हमारा कैंटिलीवर है। एन टाइप पे ड्रॉप आर्म लगाने में क्या क्या मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है उसकी वीडियो मैंने आपको पहले ही बना के दे चुका हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वो आप जाके देख सकते हो। ये हमारी कैटनरी कॉन्टैक्ट वायर है। दोस्तों मैंने कंबाइन इसका एक पार्ट बना दिया है, उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा और समझ में भी आया होगा। अगर आपको कोई सुझाव हो तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में मेरे को कमेंट करके बता सकते हो। आगे कोशिश करूँगा कि मैं अलग-अलग सेपरेट वीडियो इनके बनाऊँ, पहले सिर्फ सेंटर पीस का या मैं सिर्फ एंड पीस का, सिर्फ तीन पोर्शन में मैं इसका वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। चलिए वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक करिए। अगर चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।
Like a Hellcat.